नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है Sujal Jaiswal और आप देख रहे हैं JRF with Sujal. आपका स्वागत है आज की एक नई इंटरेस्टिंग क्लास में। आज हम मुर्दहिया पढ़ने वाले हैं जो कि tulsiram ji की आत्मकथा है। मुर्दहिया से रिलेटेड जितनी भी ज़रूरी बातें हैं वो सभी मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा, क्योंकि अगर आप मुर्दहिया की मूल किताब पढ़ेंगे, मूल आत्मकथा पढ़ेंगे तो वो इतनी बड़ी है कि शायद ही आप उसे पढ़ पाएँ और यहाँ से दो या तीन क्वेश्चन बनेंगे। उसके लिए आपको इतनी बड़ी किताब पढ़ने की मेरे हिसाब से कोई ज़रूरत नहीं है। इसीलिए अगर आप जितनी ज़्यादा चीज़ें पढ़ेंगे इससे रिलेटेड, जितना शॉर्टकट में कह सकते हैं कि पढ़ लें या फिर जितनी जानकारी आपको एक ही वीडियो में मिल जाए उतना आपके लिए अच्छा है, क्योंकि यहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा एक या दो क्वेश्चन आएंगे और वो भी ज़रूरी नहीं है कि वह tulsiram ji की मुर्दहिया में से ही पूछा जाए, और आपको बहुत सी दूसरी चीज़ें भी पढ़नी है। इसीलिए शॉर्टकट में जितनी ज़्यादा उपयोगी चीज़ें हो सकती हैं वो मैं आपको आज की इस क्लास में बताने की कोशिश करूंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। मुर्दहिया डॉक्टर तुलसीराम द्वारा रचित एक दलित आत्मकथा है जिसका प्रकाशन राजकमल प्रकाशन से सन 2010 में हुआ था। मुर्दहिया अर्थात गांव का वह भाग जहां मुर्दे जलाए जाते हैं या फिर गाड़े जाते हैं अथवा जहां मरे हुए जानवरों के चमड़े उतारे जाते हैं। इस आत्मकथा की शुरुआत इस पंक्ति से होती है, मूर्खता मेरी जन्मजात विरासत थी। मुर्दहिया आत्मकथा के बारे में तुलसीराम का कहना है कि इसमें मेरा दर्द है, मेरे समाज का दर्द है, मेरा पूरा जीवन ही मुर्दहिया है। आप एक एक लाइन ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि किसी भी लाइन में से क्वेश्चन बन सकता है, इसलिए आप अच्छे से ध्यान रखिएगा। 18 जून को हुए पेपर से आपको एक बात तो समझ में आ गई होगी कि पात्र कितने ज़रूरी हैं और आपको हर एक पात्र याद होना चाहिए, इसलिए हम मुर्दहिया के भी सभी पात्र को पढ़ेंगे। झूठन यहाँ पर लेखक के दादाजी हैं। मुसड़िया 100 वर्ष से ज़्यादा जीवित रहने वाली लेखक की दादी हैं। धीरजा लेखक की माता। जग्गू पांडे 80 वर्षीय ब्राह्मण जिन्हें निवश और अविवाहित होने के कारण गांव के लोग अपशकुनी मानते हैं। सोमर लेखक के पिता के सबसे बड़े भाई हैं। मुन्नेसर लेखक के पिता के दूसरे नंबर के भाई हैं। नग्गर लेखक के पिता के तीसरे भाई हैं। मुन्नर लेखक के पिता के चौथे भाई हैं। इन सभी भाइयों के नाम आपको क्रम से याद होने चाहिए कि कौन बड़ा भाई है, कौन छोटा भाई है, क्योंकि यहीं से क्वेश्चन बनता है। अमिका पांडे साहित्य बताने वाला, मुंशी राम सूरतलाल शिक्षक है, परशुराम सिंह हेडमास्टर है, सुभगिया, संखटा सिंह, किसुनी भौजी, जेदी चाचा, पत्तू मिसिर, करपात्री जी, हीरालाल, पारसनाथ पांडे, लाल बहादुर सिंह, सुग्रीव सिंह, चिंतामणि सिंह, रूपराम, तपसी राम, देवराज सिंह, विजय पांडे, अरुण कुमार सिंह इत्यादि। ये सभी नाम आपको याद होने चाहिए, किसी भी पात्र के बारे में आपसे पूछा जा सकता है। मुर्दहिया तुलसीराम के गांव का नाम है, जिसके बारे में वे स्वयं पुस्तक की भूमिका में कहते हैं, मुर्दहिया हमारे गांव धर्मपुर आजमगढ़ की बहुउद्देशीय कर्मस्थली है। चरवाही से लेकर हरवाही तक के सारे रास्ते वहीं से गुजरते थे। इतना ही नहीं, स्कूल हो या दुकान, बाजार हो या मंदिर, यहाँ तक कि मजदूरी के लिए कलकत्ता जाने वाली रेलगाड़ी पकड़ना हो तो भी मुर्दहिया से ही गुजरना पड़ता था। tulsiram ji ने murdahiya aatmkatha को सात उपशीर्षकों में बांटा है और इन सातों उपशीर्षकों के नाम आपको क्रम से याद होने चाहिए। आइए देखते हैं। भूतिया पारिवारिक पृष्ठभूमि, मुर्दहिया तथा स्कूली जीवन, अकाल में अंधविश्वास, मुर्दहिया के गिद्ध तथा लोक जीवन, भूतिया नागिन, चले बुद्ध की राह, आजमगढ़ में फकाकशी। tulsiram ji की यह आत्मकथा वस्तुतः अपशगुन से शुभ शगुन तक के सफर को चित्रित करती है। भूतही पारिवारिक पृष्ठभूमि उपशीर्षक में दलित समाज के अंधविश्वास का चित्रण किया गया है। तुलसीराम के दादा की हत्या रात में खेत की रखवाली करने के कारण होती है, किंतु गांव में अंधविश्वास के कारण मौत का जिम्मेदार भूतों को ठहराया जाता है। तुलसीराम को तीन वर्ष की अवस्था में चेचक की महामारी होती है। इसे देवीय प्रकोप बताकर इलाज कराने की बजाय देवी देवताओं से मन्नत मांगने का काम इनके परिवार वाले करते हैं। चेचक महामारी में tulsiram ji की एक आंख खराब हो जाती है, जिसके कारण उनका नाम कनवा पड़ जाता है। आत्मकथा में tulsiram ji की दादी के द्वारा मृत जानवरों की खाल उतारने का विस्तार से चर्चा है। तुलसीराम ने आत्मकथा में जानवरों का सुखाया गया मांस, जिसे डांगर कहा जाता है, उसे खाने का भी विरोध किया है। साथ ही यौन संबंधों को लेकर पंचायत द्वारा किए गए विचित्र फैसलों का चित्रण भी किया गया है। आत्मकथा में उन्होंने बताया है कि जाति से प्रताड़ित होने पर व्यक्ति को सुअर भात का भोज देना पड़ता था। tulsiram ji का परिवार रूढ़िवादी एवं अंधविश्वासी था। अपने परिवार के बारे में वे स्वयं कहते हैं, हमारा परिवार संयुक्त रूप से वृहत होने के साथ साथ वास्तव में एक अजायब बाहर ही था, जिसमें भूत प्रेत, देवी देवता, संपन्नता विपन्नता, शगुन अपशगुन, मान अपमान, न्याय अन्याय, सत्य असत्य, ईर्ष्या द्वेष, सुख दुख आदि सब कुछ था, किंतु शिक्षा कभी नहीं थी। लेखक आत्मकथा में अपनी दादी के प्रति विशेष रूप से भावुक और संवेदनशील दिखाई पड़ते हैं। वे दादी की गोद में बैठकर राजा रानी, कौवा, गोरैया आदि की कहानियाँ सुना करते थे।
लेखक ने अपने स्कूली जीवन का चित्रण मुर्दहिया तथा स्कूल जीवन नामक उपशीर्षक में किया है। लेखक के पिता ने ज्योतिष से दिन देखकर अपने पुत्र को गांव से सात किलोमीटर दूर एक विद्यालय में दाखिल करवाया। स्कूल जाने के क्रम में और स्कूल में बच्चे और शिक्षक मुंशी राम सूरत लाल लेखक को चमरकिट कहकर चिढ़ाते और अपमानित करते थे। तत्कालीन शिक्षा व्यवस्था के बारे में लेखक बताते हैं कि उस समय उनके स्कूल में पास कराने के लिए प्रत्येक छात्र से दो रुपये लिए जाते थे। यह दो रुपये की घूस नहीं देने के कारण लेखक को एक बार फेल भी कर दिया गया था। लेखक अपनी बस्ती में एकमात्र पढ़े लिखे व्यक्ति थे। गणित विषय में उनकी अभिरुचि थी। दूर दराज से आए पत्रों को वही पढ़ते थे। लेखक के गांव के लोग उल्कापात को भूतों का भ्रमण मानते थे। यह भी मान्यता थी कि गांव के पास एक पीपल के वृक्ष पर भूत रहते हैं। सन 1975 में गदर की सौवीं वर्षगांठ के समय यह अफवाह फैलाई गई कि महामारी होने वाली है। बचपन में लेखक के साथ किसी तरह की घटना परिघटना होने पर वे चमरिया माई की प्रार्थना करते थे। अकाल में अंधविश्वास उपशीर्षक में लेखक ने बौद्ध धर्म, दर्शन आदि संबंधी बातों का उल्लेख किया है। लेखक के गांव में दलितों और ब्राह्मणों के बीच लड़ाई भी हुआ करती थी। ब्राह्मणों के पास बल्लम, भाले आदि हथियार हुआ करते थे तो दलितों के पास मृत जानवरों की हड्डियों के हथियार। लड़ाई में जीत हमेशा दलितों की होती थी। लेखक ने सोफी की बहू तथा दोनों बेटियों के सौंदर्य पर रीझने वाले ब्राह्मणों और उनके अवैध संबंधों का संयंत्र रूप से चित्रण किया है। तुलसीराम मन्नेसर चाचा के कहने पर अपनी बस्ती में रामायण का पाठ करते थे। आत्मकथा के चौथे उपशीर्षक गिद्ध तथा लोक जीवन में पांचवी कक्षा की परीक्षा के लिए बबूरा धन हुआ नामक गांव में जाने की चर्चा, अकाल के दौरान अपने चाचा के साथ मृत गाय का चमड़ा निकालने और उसके ऊपर गिद्धों के द्वारा आक्रमण का वर्णन आया हुआ है। भूतिया नागिन उपशीर्षक में लेखक द्वारा जंगल में सांप को मारने और मरे सांप के द्वारा बदला लेने का भय लेखक को सताता है। लेखक इसी उपशीर्षक में नट परिवार की ललती नामक लड़की को अंग्रेजी पढ़ाने जाते हैं, किंतु परिवार के लोगों को यह सुहाता नहीं है। लेखक ने आत्मकथा में सोमर चाचा की बीमारी को ठीक करने के लिए अनुष्ठान की चर्चा भी की है। अनुष्ठान के बावजूद भी सोमर चाचा की मृत्यु हो जाती है। भूतिया नागिन उपशीर्षक में ही भारत चीन युद्ध का वर्णन भी आता है। आत्मकथा के छठे उपशीर्षक चले बुद्ध की राह में लेखक ने अपने ऊपर पड़े राहुल सांकृत्यायन के प्रभाव का चित्रण किया है। इस उपशीर्षक में लेखक ने वैरागी गौतम बुद्ध के विचारों का अपने ऊपर पड़े प्रभाव को भी चित्रित किया है। लेखक अपने गांव के लाल बहादुर सिंह के साथ चिड़ियाकोट में जाकर शराब पीते थे, जिसके कारण उनके घर वालों ने खूब पिटाई की थी।
आत्मकथा में लेखक ने यह भी वर्णन किया है कि दसवीं वर्ग में पढ़ाई का खर्चा चिंतामणि सिंह द्वारा उठाने के कारण ही वह पढ़ पाए थे और दसवीं में प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण हुए थे। आत्मकथा का अंतिम उपशीर्षक आजमगढ़ में फकाकशी है, जिसमें लेखक ने महाविद्यालय शिक्षा की चर्चा की है। इस उपशीर्षक में लेखक ने डीएवी कॉलेज में आरएसएस द्वारा किए जाने वाले जातिवाद को बड़े बेबाकी से प्रस्तुत किया है। लेखक को स्कॉलरशिप में मिले एक सौ बासठ रुपये में से उनका मित्र देवराज सिंह चाकू दिखाकर इक्यासी रुपये छीन लेता है। वस्तुतः मुर्दहिया आत्मकथा हिंदू धर्म और संस्कृति की विद्रूपता और क्रूरता का दस्तावेज है। जाति पाति, ऊंच नीच, घृणा और द्वेष से गुथा हुआ यह श्रेणीबद्ध समाज कौन से तथा किस प्रकार का राष्ट्रीय निर्माण करेगा, यह सवाल आत्मकथा में शुरू से लेकर अंत तक बना रहता है। आत्मकथा में तुलसीराम को केवल जातिवाद ही नहीं बल्कि शारीरिक विकलांगता, आंख का काना होने के कारण भी अपमान का सामना करना पड़ता है। चेचक में दाईं आंख का खोना तुलसीराम को अशुभ की श्रेणी में ला देता है। उनका दर्शन घर से बाहर तक के लिए अपशगुन समझा जाता था। स्कूल में तुलसीराम को बच्चे कनवा बड़ा तेज है, एक फाटक बंद है तथा जाति आधारित टिप्पणियों से चिढ़ाया करते थे। स्कूल में पानी पीना tulsiram ji के लिए एक विकट समस्या से कम नहीं था। वे कहते थे, हम अंजूरी मुंह में लगाए झुके रहते थे और ये बहुत ऊपर से चबूतरे पर खड़े होकर हमें पानी पिलाते थे। वे बहुत कम पानी पिलाते थे, किंतु सिर पर गिराते ज़्यादा थे, जिससे हम बुरी तरह से भीग जाते थे। tulsiram ji ने आत्मकथा में पारूपुर गांव के एक मुसहर परिवार का भी जिक्र किया है, जो पलाश के पत्तों से पत्तल बनाता है तथा शादी ब्याह में खाए गए पत्तलों से खाना झाड़ झाड़ कर भोजन को इकट्ठा करता है। आत्मकथा में लेखक ने रामचरण भैया की तुलना संस्कृत ग्रंथ के मृच्छकटिकम के शकार से की है। आत्मकथा में लेखक ने एक जैदी चाचा का भी वर्णन किया है, जो अहिंसात्मक प्रतिरोध के लिए जाने जाते थे। बासु पांडे झूठा बकरी चोरी का आरोप लगाकर जैदी चाचा को थाने में बंद करवा देता है, जबकि बासु पांडे के पास कभी बकरी थी ही नहीं। जैदी चाचा का मूल नाम लुरखुर था, किंतु बगदाद पहुंचने पर किसी अंग्रेज अफसर ने सिया मुसलमानों के लोकप्रिय उपनाम जैदी के उपनाम से उन्हें पुकारने लगा। तुलसीराम अपनी सफलता और प्रेरणा स्रोत के बारे में कहते हैं, आज जब मैं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के एक बड़े सेंटर का प्रोफेसर एवं अध्यक्ष बन चुका हूँ, तो यह स्वीकारने में गर्व होता है कि इसके पीछे मेरी प्रेरणा के असली जनक वे तीन मजदूर थे, जिन्होंने मुझे छोटी उम्र में अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की तरफ अनजाने में ही खींचा था।
इनमें एक थे सोवियत संघ में समूही खेती वाले मुन्नर चाचा, दूसरे डांगे को डंगरिया कहने वाले सोन्नई तथा तीसरे थे दड़ियल जैदी चाचा। तुलसीराम ने मुर्दहिया की भूमिका में तद्भव पत्रिका के संपादक अखिलेश को आत्मकथा निकालने का श्रेय देते हुए कहा है, मेरे भीतर से मुर्दहिया को खोद खोद कर निकालने का काम तद्भव के संपादक अखिलेश ने किया है। अर्थात मुर्दहिया लिखने की प्रेरणा और ऊर्जा उन्हें अखिलेश से ही मिली है। इसी के साथ मुर्दहिया के अंतर्गत जितनी भी महत्वपूर्ण बातें हैं जो आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती हैं या फिर जो जो महत्वपूर्ण घटनाएं हैं जहां से प्रश्न बन सकते हैं, उन सभी के बारे में मैं आपको बता चुका हूं। अब हम इस पर एक और क्लास लेंगे जिसमें मुर्दहिया में आने वाले इम्पोर्टेंट कथनों के बारे में हम जानकारी लेंगे, क्योंकि कभी-कभी आपसे कथन भी पूछ लिया जाता है कि बताइए यह कथन किसने कहा और किससे कहा, तो वो सारी चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए। अब हमारी अगली क्लास उसी पर होने वाली है। इसी तरह हम UNIT - 10 को पूरी तरह से कवर कर लेंगे। UNIT - 10 पर हम एक क्लास ऑलरेडी ले चुके हैं, एक ठकुरी बाबा के सारांश से संबंधित है और एक ठकुरी बाबा में आए हुए महत्वपूर्ण कथन और गीतों से संबंधित क्लास है। अगर आपने वो क्लासेस नहीं देखी है तो उनकी प्लेलिस्ट का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां पर जाके देख सकते हैं। और इस क्लास की पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम चैनल पर देखने को मिल जाएगी। अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल फॉलो नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप वहां पर हमें फॉलो कर सकते हैं। इसी के साथ आज की क्लास खत्म होती है। मिलेंगे जल्दी एक नए इंटरेस्टिंग क्लास के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए JRF with Sujal. नमस्ते।